भारद्वाज ऋषि का यह प्रथम गुरुकुल था हमारे prayagraj में। तो ये उसी और जब चित्रकूट जाते समय श्री राम, माता सीता और लक्ष्मण जी आए थे तो welcome back to my new blog. तो गाइस आज यहाँ पे मैं आज को अपने एक्सप्लोर prayagraj वाली प्लेलिस्ट को कंप्लीट करने के लिए आप bhardwaj park में मैं पहुँच चुका हूँ। तो यहाँ पे एक बार चलते हैं bhardwaj park को एक्सप्लोर करने के लिए। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो पार्क है अपना bhardwaj park, ये है बालसन चौराहे के पास में। जब आप चुंगी से आओगे तो एक रास्ता सिविल लाइन की तरफ जाता है, दूसरा आता है जो फाफामऊ की तरफ जाता है। आप फाफामऊ फाफामऊ वाले रास्ते पे थोड़ी ही दूर आओगे तो जो पहला चौराहा पड़ता है वही बालसन चौराहे के जस्ट आगे भरद्वाज ऋषि की एक बड़ी सी प्रतिमा लगी है और वहीं पे अपना bhardwaj park. भैया ये अपने सामने है bhardwaj park का गेट, जो कि साइड से एंट्री है, मेन गेट तो बंद ही रहता है। और ये जस्ट बगल में है टिकट, तो यहाँ से लेते हैं टिकट। हमने भी ले लिया है टिकट और यहाँ पे जो टिकट लगता है वो दस रुपये का लगता है पर पर्सन। टिकट काउंटर मैं आपको दिखा रहा था, वो भीतर से बहुत ही प्यारा दिखता है। इससे पहले यहाँ रेनोवेशन नहीं हुई थी तो ये बहुत बोरिंग सा पार्क दिखता था। अभी ये रेनोवेट हो चुका है तो ये बहुत ही प्यारा दिखता है। ये जैसे आप यहाँ पे एंट्री करोगे आपको सामने दिख जाती है सीढ़ी, और यह सीढ़ी से हम भी चलते हैं ऊपर। और यहाँ पे लगा है झरना जो कि आर्टिफिशियल ही है, लेकिन साफ़ सुथरा तो है नहीं। यहाँ का पानी भी बहुत गंदा हो चुका है। ये हमारे सामने दिख रही है भरद्वाज ऋषि की स्टैचू, जो कि बहुत बड़ी सी लगाई गई थी दो हज़ार अठारह या उन्नीस के कुंभ में। यहाँ पे ये नई स्टैचू लगाई गई थी जो कि बहुत ही बड़ी। तो अभी थोड़ी देर में मैं आपको चल के उसको सामने से भी दिखाता हूँ। तो भैया अभी यहाँ पे मैं पहुँच चुका हूँ जहाँ पे ना भरद्वाज ऋषि जी की तीस फीट की प्रतिमा लगाई गई है जो हमारे सामने है। तो इनका ये जो रुद्राक्ष इनके गले में वो अलग से इसमें डाला गया था। भैया जैसे आप सीढ़ी चढ़ के ऊपर आओगे एक छोटा सा फव्वारा यहाँ भी लगा था, लेकिन ये बंद हो चुका है, पूरी तरह से ख़राब हो गया है। अब यहाँ से हम भी चलते हैं आगे की तरफ। तो भैया थोड़ा सा आगे बढ़ने के बाद ये जो है एक खाली सा स्पेस है और यहाँ पे लोग बैठने की भी जगह है। तो यहाँ से हम भी चलते हैं आगे। और तो भैया मैं आपको bhardwaj park के बारे में बताना चाहूँगा कि पुराणों के अनुसार जब श्री राम यहाँ से चित्रकूट जा रहे थे तो आप वो bhardwaj park में भरद्वाज ऋषि के पास रुक के उनसे आशीर्वाद लेके गए थे। तो भैया पुराणों की माने तो ये जो prayagraj शहर है उसको ही उसको भी भरद्वाज ऋषि के द्वारा ही बसाया गया था। और यहाँ पे भरद्वाज ऋषि को ही prayagraj का प्रथम नागरिक भी माना जाता है। तो भैया ये पार्क दिखने में तो बहुत ही साफ़ सुथरा और काफ़ी सुंदर भी है, बस थोड़ी बहुत चीज़ें ख़राब हो चुकी हैं। बस बैठने के लिए यहाँ पे हर टाइप में छोटी छोटी कुर्सियाँ भी बनाई गई हैं जो कि बहुत ही प्यारा व्यू आ रहा है इसका। भैया आप prayagraj के bhardwaj park में आओगे तो आपको देखने को मिल जाती है नवग्रह नवग्रह वाटिका। तो एक बार चल के देखते हैं नवग्रह वाटिका को।
नवग्रह वाटिका में सबसे पहले हमको यहाँ पे देखने को मिलता है दूब राहु, और उसके बाद हमें दूसरा ग्रह देखने को मिलता है जिसका नाम है पलाश या सोम जिसको बोलते हैं। जैसे ही आप नवग्रह वाटिका घूम के निकलोगे, आगे थोड़ा सा बढ़ोगे तो वहाँ पे बच्चों के लिए झूले हैं और एक्सरसाइज का भी है, तो एक बार चल के वो भी देखते हैं। यहाँ पे भैया हम भी आ चुके हैं एक्सरसाइज प्लेस में। तो यहाँ पे ये सारी एक्सरसाइज के यंत्र मशीनें लगी हुई हैं। तो यहाँ से थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं उसी तरफ हम। तो गाइस जैसे ही आप उसको एक्सरसाइज वाली जगह को आप आगे बढ़ के आओगे तो वहाँ पे श्री कृष्णा की बहुत प्यारी प्यारी पेंटिंग्स बनाई हुई हैं। तो भैया जैसे आप पेंटिंग वाला सेक्शन देख के आगे बढ़ोगे तो आपको सामने दिखता है एक बहुत बड़ा सा पीपल का पेड़ और थोड़ा सा खाली जगह, जहाँ पे यहाँ पे ना हर समय बच्चे पतंगबाजी करते रहते हैं। और यहाँ से हम चलते हैं आगे की तरफ, थोड़ा वो जगह जो छूट गई एक बार उसको भी देख के आते हैं। तो गाइस पीपल के पेड़ वाले ग्राउंड में ही आपको ये देखने को मिलता है, जो यहाँ पे फोटो सेशन का स्पेस बोल सकते हो या फिर एक स्टेज जैसा बनाया गया है। तो भैया अपने सामने एक और फाउंटेन था जो कि ये भी हो चुका है ख़राब पूरी तरह से। तो यहाँ पे जैसे हम फाउंटेन देखने आते हैं तो हमें दिख जाते हैं छोटे छोटे पपीज, क्योंकि बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। मन तो कर रहा है इनको उठा लूँ, लेकिन हमें डर भी लग रहा है कहीं ये काट ना ले हमको। तो गाइस ये छोटा सा बच्चा इनको खिला रहा है पास आके। भैया ये जो यहाँ इस पार्क का सबसे बड़ा फाउंटेन था ये पूरी तरह से सूख चुका है। और इसी फाउंटेन के चारों तरफ एक इधर भी फाउंटेन था, दूसरा फाउंटेन इस तरफ था, तीसरा इस तरफ है और चौथा इस तरफ है, जो कि चार के चारों हो चुके हैं बंद। भारद्वाज ऋषि का ये प्रथम गुरुकुल था हमारे prayagraj में, तो ये उसी चीज़ को दिखाया जा रहा है। और ये शिष्य की तो किसी ने सर ही उखाड़ लिया है। और जब चित्रकूट जाते समय श्री राम, माता सीता और लक्ष्मण जी आए थे तो उनका भी ये दृश्य दिखाया गया इसी दीवार की थ्री डी पेंटिंग में। और उसे थोड़ा सा आगे बढ़ने के बाद इस पेंटिंग में दिखाया गया भरद्वाज ऋषि कुछ लिख रहे हैं। तो भैया थोड़ा सा और आगे आने के बाद यहाँ पे दिखाया गया भरद्वाज ऋषि प्रभु श्री राम, माता सीता और लक्ष्मण जी को आशीर्वाद दे रहे हैं। तो गाइस जैसे आप उनसे पेंटिंग्स को देख के थोड़ा सा आगे आओगे तो यहाँ पे भरद्वाज ऋषि को दिखाया गया और भगवान शिव को दिखाया गया। इधर माता पार्वती, नंदी और ऊपर माँ गंगा है। लेकिन ये ये भगवान शिव के स्टैचू साफ सफाई के लिए एकदम से बहुत गंदी हो चुकी है। यहाँ पे पूरी पत्तियाँ पड़ी है। सामने जो झील है इसमें भी पानी है जो कि बहुत ही गंदा हो चुका है। और यहाँ पे तो मुझे नहीं लगता कि कई सालों से यहाँ पे झाड़ू भी लगी होगी। तो गाइस अभी यहाँ पे लगभग मैं एक बार सेंटर में आ चुका हूँ और यहाँ पे थोड़ी देर बैठता हूँ मैं, और यहाँ पे एक आपको थ्री सिक्सटी व्यू दिखाता हूँ इस पार्क का पूरे।
तो भैया यहाँ पे हमारा एक चक्कर हो गया है कंप्लीट। और लेकिन आपको मैं एक चीज़ दिखाना भूल गया था, ये जो अपने bhardwaj park में कुर्सियाँ बनाई है ना, वो बहुत बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन की हुई है, वो हमारे सामने जिसका एक नमूना है ये। तो भैया जैसे जैसे शाम हो रही है इस पार्क की लाइटें जलने लगी हैं और ये पार्क और भी ज़्यादा खूबसूरत लगने लगा है। तो गाइस यहाँ पे जो ये पार्क का मैंने एक बार पूरा चक्कर कंप्लीट कर लिया है और ये पार्क कुछ ऐसा ही है। तो भैया अगर आप यहाँ पे घूमने आओगे तो आपको यहाँ पे खाने के लिए आइस गोला मिलता है और टेस्टी चुरमुरा, और ये फलूदे की दुकानें हैं और पानी पूरी मिल जाती है। और भैया पार्क के जस्ट बगल में है अपना पब्लिक साइकिल शेयरिंग वाला वो स्टैंड, आप यहाँ साइकिल भी ले सकते हो। अब पार्क के बाहर हिस्से पे ये लगाए गए हैं छोटे छोटे पेड़ जो कि बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो भैया अगर आप जब भी यहाँ पे आइएगा तो थोड़ा बच बचा के आइएगा, क्योंकि हमारे सामने ये जो बालसन वाला चौराहा दिख रहा है ना, यहाँ पे सबसे ज़्यादा चालान किया जाता है। तो आप जब भी इस तरफ आइएगा तो अपनी गाड़ी वाड़ी के सारे पेपरों पर लेके आइएगा।
तो भैया कुछ ऐसा था अपना bhardwaj park का एक्सपीरियंस। तो अगर ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हो सके तो दो चार लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा।